आज मैं आप सभी को इस वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आप अपने iPhone के अंदर किसी भी कॉन्टैक्ट को डिलीट कैसे कर सकते हैं। और दोस्तों आज मैं आपको ये भी बताऊंगा कि एक साथ मल्टीपल कॉन्टैक्ट को कैसे डिलीट कर सकते हो। अगर आपको एक बार में 100 कॉन्टैक्ट डिलीट करना है तो आप अपने iPhone के अंदर बड़े ही आराम से कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको इस वीडियो को लास्ट तक देखना होगा, समझना होगा, सीखना होगा, तब जाकर आप ये काम कर सकते हैं। अगर आपको अपने iPhone के अंदर किसी भी नंबर को डिलीट करना है तो आपको अपने खाली जगह पे होम स्क्रीन के ऐसे स्वाइप डाउन करना है, कॉन्टैक्ट ऊपर में सर्च कर लेना है। कॉन्टैक्ट यहाँ पे आ गया, इसके ऊपर आप क्लिक कर दीजिए और अब यहाँ पे आपको नंबर दिख जाएंगे। यहाँ पे देख सकते हैं आपके जितने कॉन्टैक्ट हैं सब यहाँ पे आपको दिख रहे हैं, सारे के सारे नाम हैं। लेकिन अब बात आती है कि आप यहाँ पे इन कॉन्टैक्ट को डिलीट कैसे करेंगे। तो जैसे कि मैं यहाँ पे कोई नंबर को सर्च कर लेता हूँ, यहाँ पे मैं सबसे पहले वाले नंबर को डिलीट करना चाहता हूँ। यहाँ पे इसका नाम याद रख लीजिएगा। तो यहाँ पे मैंने इसके नंबर के ऊपर क्लिक किया, देखिए यहाँ पे इसका नंबर आ चुका है। आने के बाद यहाँ पे आपको क्या करना है, एडिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो इस पे क्लिक करने के बाद आपको स्क्रॉल करके एकदम नीचे आ जाना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा डिलीट कॉन्टैक्ट। तो यहाँ पे आपको इसे डिलीट कर देना है। देख सकते हैं कि यहाँ पे हमने डिलीट के ऊपर क्लिक कर दिया और ये डिलीट हो गया। देख सकते हैं यहाँ से गायब हो चुका है। अगर आप सभी को अपने iPhone के अंदर बहुत सारे कॉन्टैक्ट को डिलीट करना है तो आपको यही मेथड अप्लाई करना होगा। जैसे कि यहाँ पे गए, खाली जगह पे स्वाइप डाउन किए, कॉन्टैक्ट को सर्च किए, कॉन्टैक्ट ऐप को ओपन किए और यहाँ पे जिस कॉन्टैक्ट को हमें डिलीट करना है उस कॉन्टैक्ट के ऊपर हमने क्लिक किया, एडिट के ऑप्शन पे क्लिक किया, यहाँ पे स्क्रॉल करके एकदम नीचे आ गए, यहाँ पे ऑप्शन है डिलीट कॉन्टैक्ट, इसके ऊपर हमने क्लिक किया, डिलीट कॉन्टैक्ट के ऊपर क्लिक कर दिए। देखिए कॉन्टैक्ट हमारा डिलीट हो चुका है। दोस्तों देख सकते हैं कितना लंबा प्रोसेस है एक कॉन्टैक्ट को डिलीट करने के लिए। और इसी तरीके से अगर आपको 100 कॉन्टैक्ट को डिलीट करना होगा तो 100 बार ऐसा ही करना होगा, तब जाकर आप 100 कॉन्टैक्ट को डिलीट कर पाएंगे। लेकिन दोस्तों अभी आप देख रहे हो चैनल Tech Fdz, यहाँ पे आपको जुगाड़ तो मिलेगा ही मिलेगा। अगर आप सभी को एक साथ बहुत सारे कॉन्टैक्ट को डिलीट करना है तो आपको एक App डाउनलोड करना होगा और उस ऐप का Download Link आपको नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैं दे दिया हूं, तो वहां से जाकर यही वाला एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिएगा। अदरवाइज ऐप स्टोर में बहुत सारे ऐप हैं, उनको डाउनलोड मत कर लीजिएगा। तो यहाँ पे उस ऐप को ओपन करना है। ओपन करने के बाद यहाँ पे कॉन्टैक्ट वाले ऑप्शन के अंदर ऑल कॉन्टैक्ट के ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे आपके सारे कॉन्टैक्ट दिख जाएंगे। देख सकते हैं जितने मेरे फ़ोन के अंदर कॉन्टैक्ट है सब मेरा दिख रहा है। तो यहाँ पे आपको जिन जिन कॉन्टैक्ट को डिलीट करना है, जैसे कि ये करना है, ये करना है, ये करना है, ये ये ये, तो मैंने छः कॉन्टैक्ट को सेलेक्ट कर लिया। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिखेगा डिलीट का, तो अब आपको डिलीट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे कंफर्म कर देना है। तो डिलीट के ऊपर क्लिक कीजिए और ये छः कॉन्टैक्ट आपका गायब। तो देखा दोस्तों, जहां पे आपको छः बार काम करना पड़ता वहां पे हमने एक बार में ही छः कॉन्टैक्ट को डिलीट कर लिया। और इसी तरीके से अगर आपको ढेर सारे कॉन्टैक्ट डिलीट करना है तो बस आपको उन कॉन्टैक्ट को सेलेक्ट कर लेना है और डिलीट वाले बटन पे क्लिक करना है और आपका कॉन्टैक्ट डिलीट हो जाएगा। तो दोस्तों कुछ इस तरीके से ही अपने iPhone के अंदर मल्टीपल कॉन्टैक्ट को डिलीट कर सकते हैं या फिर अपने iPhone के अंदर किसी भी कॉन्टैक्ट को डिलीट कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई होगी तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पे नए हो तो Subscribe कर दीजिएगा और अभी तक घंटी को ऑन नहीं किया है तो यार देख के यार जल्दी से ऑन कर दो, क्योंकि अगर आप इसे ऑन करोगे तभी तो आगे ऐसी वीडियो आपको मिलेगी। तो फिर मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिएगा। Take care till then and goodbye.